नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे उन 10 आदतों के बारे में जो सफल एंटरप्रेन्योर्स को दूसरों से अलग बनाती हैं। अगर आप भी एक सफल एंटरप्रेन्योर्स बनना चाहते हैं तो इन आदतों को अपने जीवन में जरूर अपनाएं। आप जैसे बहुत सारे लोग एंटरप्रेन्योर्स बनने में इच्छुक हैं। वेल, आज मैं आपको एक कमिटमेंट देना चाहूंगा। मेरी मेरी तरफ से कमिटमेंट है वो ये है कि अब आपको एक ऐसी सीरीज मिलने वाली है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसमें आप बेसिक टू एडवांस entrepreneurs बनना सीख जाएंगे। सबसे पहले चलिए समझते हैं कि एंटरप्रेन्योर होता कौन है। एंटरप्रेन्योर वह व्यक्ति होता है जो बिजनेस को नए बिजनेस कॉन्सेप्ट के साथ शुरू करता है। वह इसे सफल बनाने के लिए दिन रात मेहनत करता है, एक व्यावसायिक उद्यम का आयोजन करता है और इसके लिए जोखिम उठाने के लिए तैयार रहता है। साथ ही इसका उद्देश्य लाभ कमाने के लिए व्यवसाय स्थापित करना है। इस सीरीज में हम बात करेंगे उन सभी चीजों के बारे में जो एक एंटरप्रेन्योर को जानना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं स्टेप बाय स्टेप से। एक, goal setting. अगर जिंदगी में कुछ हासिल करना है तो लक्ष्य यानी गोल्स तय करना जरूरी है। इससे कंफ्यूजन दूर होता है और करियर में तरक्की मिलती है। लक्ष्य तय करने के लिए इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। एक, लक्ष्य तय करते समय आसपास उसे पूरा करने के कितने जरिए हैं उस हिसाब से तय करें। दो, बड़े लक्ष्य की जगह छोटे लक्ष्य बनाएं और उन्हें पूरा करने पर भी ध्यान दें। तीन, लक्ष्य का विषय स्पष्ट रखें ताकि कंफ्यूजन न हो। चार, लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करें और लगातार कोशिशें करें। पांच, लक्ष्यों के लिए योजना बनाएं और उन पर काम करें। छह, लक्ष्यों के प्रति प्रतिबद्ध रहें। सात, लक्ष्य तय करने के साथ ही उसे पूरा करने के लिए एक टाइमलाइन भी तय करें। टाइमलाइन से बंध कर काम करने से प्रेरणा मिलती है। आठ, लक्ष्य विशिष्ट और मापन योग्य होना चाहिए। मापन योग्य लक्ष्य से प्रगति का पता चलता है, जिससे ध्यान केंद्रित करने और समय सीमा पूरी करने में मदद मिलती है। नौ, अपने जुनून और मूल्यों पर विचार करें। अगर लक्ष्य लंबे समय में हासिल करना है तो उनके प्रति जुनूनी होना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आप भी अपने व्यवसाय में सफलता पाना चाहते हैं तो लक्ष्य निर्धारण का सही तरीका अपनाएं। अगले वीडियो में हम बात करेंगे कंटिन्यूअस लर्निंग पर। हमारी इस सीरीज को देखने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आप हमारी किसी भी वीडियो को मिस ना करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।